Hello everyone, good evening to all of you. आज हम लोग यहाँ पर 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं जीके के, और ये क्लास नंबर फोर है। इससे पहले थ्री क्लासेस हो चुकी हैं। आपने अगर यहाँ से प्रैक्टिस नहीं किया है तो इन क्लासेस से भी कर सकते हैं। पहले इसको क्लास नंबर फोर्थ को कंटिन्यू करो, उसके बाद ओके। चलो स्टार्ट करते हैं, और ये ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट होगा, फिफ्टी नंबर तक हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। आज की क्लास का ये पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून, दो अक्टूबर, पंद्रह सितंबर और पंद्रह नवंबर को। आंसर पता है तो कमेंट करते चलो। Correct answer is option second, दो अक्टूबर को राष्ट्रीय अहिंसा दिवस यहाँ पर मनाया जाता है। नेक्स्ट है twenty seven number question, SAARC का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कहाँ स्थित है? तेहरान, जकार्ता, काठमांडू और मॉस्को। चलो आप लोग इसका आंसर करो, तब तक मैं आपको सार्क का पूरा नाम बताती हूँ कि सार्क का मतलब क्या है। ओके, एस से होगा यहाँ पर साउथ, ए से होगा आसियान, आसियान या फिर एशियन, आप कुछ भी पढ़ सकते हैं, प्रोनाउंस कर सकते हैं। फिर ए से हो जाएगा एसोसिएशन फॉर, are से होगा यहाँ पर रीजनल और सी से कोऑपरेशन होगा। तो क्या हो जाएगा? South S, South ASEAN Association for Regional Cooperation. इसके अंतर्गत यानी कि इसके अंडर में एट कंट्रीज़ हैं। कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं ये तो मैं आपको बताऊंगी। तो पहले इसका आंसर जो होगा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये नेपाल में है, काठमांडू इसका हेडक्वार्टर है। किसका? सार्क का। तो यहाँ पर देखो एट कंट्रीज़ यहाँ पर हैं, कौन-कौन से हैं? मालदीव, श्रीलंका, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान एंड बांग्लादेश। ये आठ कंट्री जो हैं ये सार्क के अंडर में आते हैं। नेक्स्ट अभी ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन, पानी से तीन ओर से घिरा डैश कहते हैं। जो भी जैसे कि कोई कंट्री है वो तीन ओर से किससे घिरा है? पानी से, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? अंतरीप, प्रायद्वीप, द्वीप, द्वीप या फिर महाद्वीप कहते हैं। अंतरीप मतलब कैप होता है, तो इंग्लिश मीडियम वाले कैप होता है इसका मतलब प्रायद्वीपीय पेनिनसुलर जो भी कंट्रीज़ हैं। तो इसका राइट आंसर जो होगा ना ट्वेंटी एट का ये हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, पेन, पेनिनसुला ये कहते हैं, प्रायद्वीपीय कहते हैं किसको? तो ये जो कंट्री है तीन ओर से पानी से घिरा है, जैसे कि इंडिया ऐसे है ना नीचे साइड ऐसे, तो इधर इधर क्या है? पानी है, तो ये पानी से घिरा है यानी कि पेनिनसुलर ये कंट्री है। Next twenty nine number question, Mahatma Buddha की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पर है? इंडोनेशिया, बाम, बामियान, चीन और भारत। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का होगा बामियान में स्थित है महात्मा बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति। और सबसे ऊंची मूर्ति अगर आपसे पूछे कि कौन से कंट्री में है, तो सबसे ऊंची मूर्ति ये चाइना में है, चीन में। और सबसे ऊंचा मंदिर, महात्मा बुद्ध का मंदिर सबसे ऊंचा पूछेगा तब इंडोनेशिया होगा। तो कंफ्यूज बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं होना है। नेक्स्ट थर्टी नंबर क्वेश्चन, मंदिरों की उत्तरी शैली किस नाम से जानी जाती है? उत्तरी शैली यहाँ पर बोला है द्रविड़, नागर, बेसर और इनमें से कोई नहीं। तो उत्तरी शैली जो है ना मंदिरों की, उसे हम नागर शैली से जानते हैं, यानी कि इस तरह से उसका डिज़ाइन होता है मंदिर का। और जो दक्षिणी शैली होती है मंदिरों की, वो कुछ इस प्रकार से होता है। मैं एग्जैक्ट यहाँ पर बना नहीं पा रही हूँ, लेकिन उसका जो टॉप पॉइंट होता है, पीक होता है, वो इस तरह से होता है, उसे द्रविड़ शैली कहा जाता है। दक्षिणी जो मंदिरों की शैली होती है उसे द्रविड़ कहा जाता है, कुछ इस प्रकार का होता है। और उत्तरी नगर, उत्तरी शैली जो है वो इस तरह का होता है। और दोनों का जो मिश्रण होता है ना, उसे हम लोग बेसर कहते हैं। तो जब भी मंदिरों की जो शैली पूछे, उत्तरी पूछे, दक्षिणी पूछे या फिर दोनों का मिश्रण पूछे, तो आप लोग यहाँ से आंसर कर सकते हैं। ओके, ये दक्षिणी शैली होगा, उत्तरी शैली और दोनों का मिश्रण होगा मंदिरों की जो शैली है। नेक्स्ट है, दूध सागर जलप्रपात कौन सी नदी पर स्थित है? जुआरी, नर्मदा, मांडवी और कावेरी। राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, ये मांडवी नदी पर स्थित है। कौन सा जलप्रपात? तो ये दूध सागर वाटरफॉल। और ये कहाँ पर है? तो गोवा जो स्टेट है, इस यूटी है कि स्टेट है, कमेंट करना एक बार, कंफर्म करना, ठीक है, जिससे आपको भी पता लग जाए। तो यहाँ पर स्थित है क्या, दो, दो नदी हैं जो कि मांडवी एक है, एक जुआरी है। तो मांडवी रिवर पर दूध सागर जलप्रपात स्थित है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका को एक निश्चित, कौन सा कोशिका को सेल जो होता है इसको एक डेफिनेट शेप देता है, निश्चित आकार देता है? माइटोकॉन्ड्रिया, पेरोक्सिसोम, गोल्गी एपरेटस और सेल मेम्ब्रेन। तो कोशिका को निश्चित आकार जो देता है ना, ये सेल मेम्ब्रेन देता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया, पेरोक्सिसोम, गोल्गी एपरेटस ये सब हैं क्या, इसको भी थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि ये है क्या चीज़ है ना। तो ये जो गोल्गी एपरेटस है ना, ये पैकेजिंग और डिस्पैचिंग का काम करता है। उसके बाद पेरोक्सिसोम जो है ना, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को ब्रेक करता है through the process of oxidation. इसके थ्रू वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को क्या करता है, ब्रेक करता है। और माइटोकॉन्ड्रिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर किसी को आना चाहिए। तो power house of the cell किसे कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को। ये एनर्जी जनरेट करता है, फॉर्म ऑफ एटीपी में ये जनरेट करता है एनर्जी को, और energy currency of the cell भी हम इसको कहते हैं, है ना। ये चीज़ें याद रखेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया का फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ। और एक लाइसोसोम है जिसको suicidal bag, bag of the cell भी कहा जाता है।
और माइटोकॉन्ड्रिया का एक बार फिर से power house of the cell, energy generate करता है, form of ATP, energy currency of the cell. Next है थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, किस राज्य में महिला साक्षरता सबसे कम है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश एंड केरल है। तो लिटरेसी रेट जो फीमेल की है ना वो सबसे यहाँ पर क्या है, कम है। लीस्ट लिटरेसी रेट ये बिहार में है। कितना परसेंट देख लो, sixty one point eight percent है। नेक्स्ट है कोलार क्षेत्र निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? कोलार क्षेत्र कॉपर, चांदी, तांबा, सोना। और इसको लेकर के ना एक मूवी भी आया, आप सभी ने सुना होगा के जी एफ, हर कोई देखे होंगे। तो ये यहीं से ही संबंधित है, है ना। के से कोलार होगा, जी से गोल्ड होगा, एफ से फील्ड होगा। तो ये कोलार क्षेत्र जो है सोना से ये संबंधित है, यानी कि गोल्ड से ये जो कोलार क्षेत्र है संबंधित है। और ये कहाँ पर है? तो ये कर्नाटक में है। नेक्स्ट है आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? अभी हम लोगों ने देखा सार्क का, कमेंट करो कहाँ पर है। आसियान का हमें बताना है New York, Kathmandu, Jakarta and Moscow है। राइट आंसर होगा इसका जकार्ता हो जाएगा, जो कि कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। और इसके अंतर्गत ये जो आसियान है टेन कंट्री आते हैं। मैं ऑलरेडी आपको यहाँ पर एक बार बता रही हूँ। एक तो म्यांमार है, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Singapore, Brunei, Indonesia and Philippine. ये टेन कंट्रीज जो हैं आसियान के अंडर में आते हैं, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जकार्ता है। Thirty six number question, thirty six, हाँ थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, आंसर तो दिख ही गया। एशिया का सबसे बड़ा थोक मसाला बाजार देश में है, दिल्ली, कोलकाता, अहमदाबाद और Bengaluru. Right answer is option first, Delhi में है एशिया का सबसे बड़ा थोक मसाला बाजार। नेक्स्ट है thirty seven number question, Bharat में विश्व की सांस्कृतिक राजधानी राजधानी कौन सी है? मुंबई, मदुरई, त्रिवेंद्रम और कोलकाता। राइट आंसर थर्टी सेवन का होगा यहाँ पर फोर्थ नंबर जो कि है कोलकाता। याद रखना भारत में है विश्व की सांस्कृतिक राजधानी जो कि है कोलकाता। नेक्स्ट है thirty eight number question, cricket का पहला वनडे मैच कब खेला गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्रिकेट से रिलेटेड इससे पहले वाली क्लास में भी मैं आपको कराई थी। तो वनडे मैच की यहाँ पर बात की जा रही है, कब खेला गया था? 2007, 1975, 1971 और 2005 में। राइट आंसर इसका होगा 1971 में वनडे मैच सबसे पहले खेला गया था। और ये इंग्लैंड और में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था। और ये कहाँ पर हुआ था? मेलबर्न में हुआ था, मेलबर्न में खेला गया था। नेक्स्ट, अच्छा, और यहाँ पर 1975 में वर्ल्ड कप हुआ था कहाँ पर? इंग्लैंड में हुआ था। नेक्स्ट है thirty nine number question, Nobel पुरस्कार पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? 1900, 1901, 1903 और 1905 में। करेक्ट आंसर होगा 1901, 1901 में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। फोर्टी नंबर क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मॉस्को, न्यूयॉर्क, इंग्लैंड और मेलबर्न। राइट आंसर होगा ये न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। एफिल टावर के डिज़ाइनर कौन है? हर किसी को पता है एफिल टावर कहाँ पर है और दिखता कैसे है, है ना। इसके डिज़ाइनर कौन थे? वेलिंगटन होगा, George Stanley, sir Gustave Eiffel और हेनरी मिलर है। तो जैसे कि ऑप्शन में ही देख के आपको आंसर पता लग गया होगा, सर गुस्ताव एफिल जो है एफिल टावर के डिज़ाइनर हैं। मर्चेंट ऑफ वेनिस के नाटककार कौन है? George Eliot, Leo Tolstoy, William Shakespeare और विलियम वुड वुड्स वर्ड्सवर्थ होगा। राइट आंसर जो है ना ये ऑप्शन थर्ड होगा, विलियम शेक्सपियर जो है मर्चेंट ऑफ वेनिस के नाटककार हैं। फोर्टी नंबर क्वेश्चन ये फिर से रिपीट हो गया है। नेक्स्ट है, इसके बाद नंबरिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, वहाँ पर नंबरिंग में मिस्टेक हो गया है, शायद मैं वो उस स्लाइड को बनाई ही नहीं हूँ। इनमें से किसने 15 अगस्त 1947 को लाल किले पर शहनाई बजाई थी? आपको अगर पता है कि शहनाई वादक कौन है तो आंसर भी पता लग जाएगा। जाकिर हुसैन, बिस्मिल्लाह खां, अल्लाह रखा खां और इनमें से कोई नहीं। तो बिस्मिल्लाह खां जो है ना ये शहनाई वादक हैं और 15 अगस्त 1947 को लाल किले पर इन्होंने ही शहनाई बजाई थी। 44 नंबर क्वेश्चन, तमाशा किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य कला शैली है? तो राइट आंसर होगा ये महाराष्ट्र की लोक नृत्य कला शैली है। कौन सी? तो ये तमाशा। नेक्स्ट है 45 नंबर क्वेश्चन, पेंटागन किस देश में स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, इंग्लैंड, रूस। राइट आंसर is option first, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में ये स्थित है। 46 नंबर क्वेश्चन, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में, बेंगलुरु में, कोलकाता में और मुंबई में। राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड जो कि है बेंगलुरु में क्या है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान स्थित है। 47 नंबर क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? स्थापना एस्टेब्लिश कब किया गया था? एस्टेब्लिश नहीं बोलेंगे, स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो ये 1960 में, 1960 में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इनमें से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? मांडवी, नर्मदा, जुआरी और महानदी। तो अरब सागर में जो है ना मांडवी नदी भी गिरती है, नर्मदा भी और जुआरी भी। तो राइट आंसर होगा, यहाँ पर नहीं पूछा है तो महानदी। कृष्ण कावर, कृष्ण, महानदी, गोदावरी, ये सब जो है ना बे ऑफ बंगाल में ये गिरती है। नेक्स्ट है फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा चाय का निर्यात कौन सा देश करता है? संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, श्रीलंका और रूस। राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड जो कि है श्रीलंका। चाय का निर्यात सबसे अधिक करता है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा देश लैंडलॉक है? लैंडलॉक का मतलब क्या होता है? स्थलबद्ध, मतलब डायरेक्ट उसकी जो सीमा है ना वो समुद्र से नहीं लगती हो। तो संयुक्त राज्य अमेरिका इसकी तो लगती है, मंगोलिया, पाकिस्तान, रूस। राइट आंसर यहाँ पर होगा मंगोलिया जो है ना ये लैंडलॉक कंट्री है, ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा।